हेलो traders, I hope आज का भी दिन आप सभी लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन बीता होगा। हालांकि आज मार्केट कंप्लीटली साइडवेज मूव किया। निफ्टी फिफ्टी का बात करें तो सिर्फ 50 पॉइंट के ही रेंज में आज ये दिन भर मूव करते हुए हम लोग को नजर आया है। इसी कारण से मार्केट के अंदर आज ज्यादा मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए नहीं मिला है। तो इस तरह का मार्केट होने के बावजूद भी ट्रेडर्स कुछ ऐसे ट्रेड्स जरूर हम लोग को देखने के लिए मिले जिसके अंदर हमारा टारगेट बहुत ही सक्सेसफुली अचीव हुआ है। आज के लिए मेरा सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक था इंडस टावर, जिसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही परफेक्ट यहाँ पर ब्रेकआउट देखने का मौका मिला। उसके बाद ये कुछ देर तक कंसोलिडेट किया और फिर इसके अंदर बहुत ही इजीली हमारे टारगेट्स अचीव होते हुए नजर आए हैं। आज के लिए मेरा दूसरा इंट्राडे स्टॉक था सन टीवी। सन टीवी के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट 15 मिनट में ही हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था। फिर ये बहुत ही अच्छी तरह से रीटेस्टिंग किया, यानी कि हम लोग को प्रॉपर एंट्री लेने का टाइम दिया और फिर यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही शानदार मोमेंटम कैच करने का मौका मिला है। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था H D F C A M C। इसके अंदर भी ट्रेडर्स आज हम लोग को लास्ट इंट्राडे सेशन में हल्का सा यहाँ पर ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला था और उसके बाद ये भी अपने फर्स्ट टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। तो अगर आप लोगों ने टू डबल सिक्स थ्री के नीचे में इसको सेल किया था तब भी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि फर्स्ट टारगेट अचीव हुआ है। और जिन लोगों ने मुझसे क्वेरी पूछा था और इसको 2670 के नीचे में सेल किया होगा उन लोगों ने आज इसके अंदर भी बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट जनरेट किया होगा। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि क्या आप लोगों ने इसके अंदर कोई भी ट्रेड आज लिया था या फिर नहीं लिया था। आज के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था जुबिलेंट फूडवर्क्स। कुछ लोगों का यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हुआ है तो कुछ लोगों ने इसके अंदर अपना प्रॉफिट भी जनरेट किया है। अगर हम लोग इसको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो ब्रेकआउट आने के बाद में ये बहुत ही अच्छी तरह से अपने फर्स्ट टारगेट को अचीव किया था, लेकिन उसके बाद भी कुछ लोग यहाँ पर फाइनल टारगेट के लिए वेट कर रहे थे और फिर जाकर के ये अपने स्टॉप लॉस को हिट कर गया। लेकिन ट्रेडर्स इसके बाद भी बहुत सारे लोगों ने अपने क्वेरी को पूछा था कि जबल फूड में फिर से एंट्री ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते हैं, और उस टाइम पर मैंने मैक्सिमम लोगों को रिप्लाई किया था कि प्रॉपर 15 मिनट कैंडल के ब्रेकआउट आने के बाद हम लोग ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो हम लोग देख सकते हैं कि हम लोग को 15 मिनट के टाइम फ्रेम में लगभग सवा दस बजे के बाद में यहाँ पर क्लोजिंग देखने का मौका मिला था। उसके बाद हल्का सा यहाँ पर कंसोलिडेशन हुआ है और फिर एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर भी जनरेट होता हुआ नजर आया है। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि जबल फूड के अंदर आज आपका लॉस हुआ है या फिर आप लोगों ने इसके अंदर भी एक बेहतरीन प्रॉफिट को जनरेट किया है। आज के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक था एच डी एफ सी लाइफ। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिला। हालांकि फर्स्ट 5 मिनट का जो कैंडल था उसके अंदर डेफिनेटली यहाँ पर क्लोजिंग देखने के लिए मिल चुका था और कुछ लोग इसके अंदर एंट्री भी ले चुके थे। तो अगर आपने इसके अंदर कोई भी ट्रेड आज इनिशिएट किया होगा तो डेफिनेटली इसके अंदर आज आप लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और एच डी एफ सी लाइफ को ट्रेडर्स इसीलिए मैं आज एक लूजिंग इंट्राडे स्टॉक की तरह काउंट कर रहा हूं। और इन सारे स्टॉक्स के अलावा ट्रेडर्स बाकी किसी भी अदर इंट्राडे स्टॉक के अंदर हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिला, जैसे कि ZEEL, bank of Baroda, bank of India के अंदर भी हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिला, ना ही टाटा मोटर्स के अंदर में हम लोग को कोई भी ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और ना ही आईजीएल के अंदर हम लोग को कोई भी ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला है। तो ओवरऑल बात करें ट्रेडर्स तो 5 इंट्राडे स्टॉक में आज एंट्री ट्रिगर हुआ था, जिसमें से 3 इंट्राडे स्टॉक्स में हम लोगों ने टारगेट को अचीव किया है। जबल फूड के अंदर ट्रेडर्स आप लोग बता सकते हैं कि आपका लॉस हुआ है या फिर आप लोगों ने प्रॉफिट रन किया है। साथ ही में एच डी एफ सी।
लाइफ आज हमारे लिए एक लूजिंग इंट्राडे स्टॉक रहा है। तो I hope traders आप सभी लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो भी पसंद आ रही होगी। इसीलिए मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर आप लोग चाहे तो फ्री टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों को इंट्राडे अपडेट्स साथ ही में कुछ इंट्राडे चार्ट एनालिसिस शेयर करता हूँ, तो इसका लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन स्टॉक्स को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स एक बार फिर से हम लोग जील, टाटा मोटर्स, आईजीएल और बैंक ऑफ इंडिया को अपने रडार पर रखने वाले हैं, क्योंकि इन चारों के अंदर आज हम लोग को कोई भी वायलेशन होते हुए नजर नहीं आया है। मार्केट रेंज बाउंड में ट्रेड कर रहा था, इसीलिए ये सारे स्टॉक के अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेशन ही हुआ है। और इनमें से आईजीएल, टाटा मोटर्स और जील ये तीनों स्टॉक्स ट्रेडर्स अभी भी हल्के से वीक ही नजर आ रहे हैं, क्योंकि आज भी इन तीनों के अंदर कोई भी हम लोग को मोमेंटम जनरेट होता हुआ नजर नहीं आया है। हालांकि बैंक ऑफ इंडिया के अंदर हल्का सा हम लोग देख सकते हैं कि बाइंग स्ट्रेंथ हम लोग को देखने के लिए मिला है, लेकिन अभी भी ये अपने आप को इसी ट्रायंगल पैटर्न में बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट कर रहा है, इसीलिए इसके अंदर बाइंग साइड का भी लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर अपडेट कर दिया है। साथ ही में ट्रेडर्स सेलिंग साइड में भी इसके लेवल्स में हल्का सा चेंज हुआ है, तो आप लोग इसे जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। बाकी तीनों स्टॉक्स के अंदर ट्रेडर्स हम लोग सेम लेवल्स के साथ ही कल भी अपने रडार पर इन सबको रखने वाले हैं। इन सब के अलावा ट्रेडर्स कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा अडानी पोर्ट। अडानी पोर्ट के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो ट्रेंड लाइन है वो भी इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर सकता है कल। तो इसके ब्रेकडाउन आने पर हम लोग इसके अंदर सेलिंग साइड में अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसका लेवल्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा टाइटन। टाइटन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर फॉर्म हो चुका था, जिसका आज ऑलरेडी ये बहुत ही अच्छी तरह से ब्रेकडाउन दे चुका है। उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर रीटेस्टिंग भी हो चुका है और एक सुंदर सा कंसोलिडेशन भी हम लोग को होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने आज के इस लो को ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को टाइटन के अंदर भी कैच करने के लिए मिल सकता है। लेकिन ट्रेडर्स अगर ये फेक ब्रेकडाउन रहा और यहीं से हम लोग को एक स्ट्रॉन्ग बाइंग मोमेंटम देखने के लिए मिला तो फिर हम लोग 3270 के ऊपर में टाइटन को बाई भी कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा रिस्की रहेगा और अभी यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है, इसीलिए बाइंग साइड के प्रॉपर लेवल्स मैं आप लोगों को नहीं मेंशन कर रहा हूं। अगर कल लाइव मार्केट में टाइटन के अंदर बाइंग साइड में मैं कोई भी ट्रेड इनिशिएट करूंगा तो फिर प्रॉपर लेवल्स आप लोगों के साथ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। कल के लिए मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा पीवीआर आइनॉक्स। पीवीआर आइनॉक्स के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है। स्टॉक के अंदर कंटिन्यूअसली हम लोग देख सकते हैं कि एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट हो रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस नेकलाइन को ब्रेक करता है, इसके नीचे हम लोग को कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिल जाता है, तो फिर एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा आदित्य बिरला फैशन।
इसके अंदर भी ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि सेम ही एनालिसिस है। यहाँ पर भी हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा head and shoulder pattern create हो चुका है और स्टॉक के अंदर आज पूरे दिन हम लोग देख सकते हैं कि सॉर्ट ऑफ कंसोलिडेशन होते ही वही नजर आया है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस नेकलाइन को ब्रेक करता है तो फिर डेफिनेटली इसके अंदर भी एक अच्छा खासा इंट्राडे फॉल हम लोग को कैच करने के लिए मिल सकता है। मेरा अगला इंट्राडे स्टॉक रहेगा कल के लिए हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर ट्रेडर्स आज लास्ट के 15 मिनट में हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला है, वो भी एक बहुत ही अच्छे वॉल्यूम के साथ में। इसके पहले ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन था वो इसके लिए एज अ क्रूशियल रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, लेकिन ऑलरेडी उसका ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिल चुका है। अब ऐसे में कल अगर ये अपने इस एक और रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है और इसके ऊपर हम लोग को क्लोजिंग देखने के लिए मिल जाता है फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में, तो एक अच्छा खासा इंट्राडे मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर कैच करने के लिए मिल सकता है। और वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही में ट्रेडर्स आप लोग चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज्यादा मेहनत लगती है आप लोगों के लिए इतने बेहतरीन इंट्राडे स्टॉक्स को खोजने में। इसके साथ साथ अगर आप लोग stockmarket न्यूज से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो आप लोग चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ एटी नाइन रुपीज पर मंथ के ऑफर प्राइस पर। और जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन सभी लोगों को WhatsApp stock market news group में जुड़ने का मौका मिलेगा, जहां पर पर्सनली मैं हर एक स्टॉक से रिलेटेड न्यूज को शेयर करता हूं। तो वीडियो में ट्रेडर्स आगे बढ़ते हैं। कल के लिए आईटी स्टॉक्स भी मेरे रडार पर रहने वाले हैं, क्योंकि निफ्टी आईटी को हम लोग देख सकते हैं ट्रेडर्स कि ये अपने क्रूशियल सपोर्ट के आसपास में आज आकर के क्लोजिंग दिया है। पूरे दिन यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये ब्रेक करने का ट्राई कर रहा था। तो ऐसे में अगर निफ्टी आईटी इंडेक्स अपने सपोर्ट को ब्रेक कर देता है कल, तो डेफिनेटली आईटी स्टॉक के अंदर भी हम लोग को प्रेशर बनते हुए नजर आ सकता है। और उस केस में ट्रेडर्स हम लोग को इन्फोसिस, एचसीएल टेक या फिर टेकएम, इन तीनों में से किसी में भी इंट्रा ट्रेड करने का मौका मिल सकता है, क्योंकि ये तीनों स्टॉक हम लोग देख सकते हैं कि अपने सपोर्ट के आसपास में आज क्लोजिंग दिए हैं। बात करें इन्फोसिस का तो 1460 के नीचे अगर यहाँ पर क्लोजिंग देखने के लिए मिलता है तो हम लोग सेल साइड में ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। या फिर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि एचसीएल टेक के अंदर भी हम लोग को बहुत ही खूबसूरत सा डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होते हुए नजर आ रहा है और कल अगर ये अपने सपोर्ट को ब्रेक करता है तो इसके अंदर भी सेलिंग प्रेशर क्रिएट हो सकता है, या फिर टेकएम के अंदर भी हम लोग को सेलिंग करने का मौका मिल सकता है। तो अब इन तीनों में से आपको सिर्फ एक ही इंट्राडे स्टॉक के अंदर ट्रेड लेना है, तीनों के अंदर आप लोगों को एक ही टाइम पर एंट्री नहीं प्लान करना है। अब इन तीनों में से जहां पर आप लोगों को प्रॉपर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल जाए उसी के अंदर आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स आईटी इंडेक्स को भी अपने रडार पर रखिएगा, यहां पर भी अगर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिल जाएगा उसके बाद ही आप लोग अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। अगर आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है लाइव मार्केट के अंदर में या फिर कहीं पर भी कोई भी डाउट आ रहा है तो आप लोग पर्सनली मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप लोगों को मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज भी बहुत सारे लोगों ने अपने डाउट्स मुझसे पूछे थे इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पर और टेलीग्राम पर, और मैं ट्रेडर्स पूरी कोशिश करता हूं कि आप सभी लोगों की मदद कर पाऊं। तो अगर कल मैं पर्सनली इन तीनों इंट्राडे स्टॉक्स के अंदर कोई भी अपना ट्रेड इनिशिएट करता हूं तो प्रॉपर लेवल्स आप लोगों को इनके भी टेलीग्राम चैनल पर देखने के लिए मिल जाएंगे। या फिर मुझसे पहले आप लोग किसी भी स्टॉक के अंदर एंट्री ले लेते हैं, टेकएम, एचसीएल।
टेक या फिर इन्फोसिस के अंदर और लेवल्स डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोग डायरेक्टली मुझसे भी पूछ सकते हैं। तो कल के लिए traders आप लोग इन सारे intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। I hope आप लोगों को मेरी आज की एनालिसिस पसंद आई होगी और अगर आप लोग भी मेरी तरह खुद के लिए intraday stocks को फाइंड आउट करना चाहते हैं तो ये वीडियो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर में शो हो रही है, इसे आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। इसके अंदर मैंने बहुत ही ज्यादा डिटेल में आप लोगों को हर एक स्टेप के बारे में समझाया हुआ है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।